Hello everyone, welcome to self-care knowledge आज मैं इस वीडियो में मिनी कुलर का रिव्यू करने वाली हूँ तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं ये मिनी कुलर मैंने online purchase किया है अगर आप भी इस product को purchase करने के लिए सोच रहे हैं तो प्लीज लेने से पहले इस वीडियो को complete watch किजिए इस वीडियो में मैं आपके लिए मिनी कुलर का detail review करने वाली हूँ इस product को मैंने online purchase किया है जो आपको 399 से लेके 599 में मिल जाएगा मिनी कुलर का cover बाहर से अच्छा नहीं है डैमेज हो रखा है जरूरी नहीं है कि सबको ऐसे ही receive हो देखते हैं ये अंदर से safe है या नहीं है तो ये मुझे अंदर से बिलकुल fresh product receive हुआ है तो चलिए बात करते हैं इसके material की तो ये आपको plastic में मिल जाएगा जो कि मुझे ठीक quality लग रही है cooler में आपको front में on off का button मिल जाता है ये many cooler two mode से operate किया जा सकता है AC mode and DC mode alternative current आप इसमें तीन बैटरी लगा के operate कर सकते हैं और DC mode direct आप USB cable connect करके इसको on कर सकते हैं ये many cooler travel friendly product है जो कि इसमें बहुत अच्छी बात है और इसमें दो mode होने की वज़े से direct और alternative current की वज़े से हम इसे कहीं भी ले जा सकते हैं जैसे के train में बस में अगर वहाँ पर charging time है तो हम USB cable से enjoy कर सकते हैं झाल कर सकते हैं रड़े ये जिलतों आप हैं झाल झाल तो चलिए मैं आपको डारेक्ट यूएस्बी केवल से कनेक करके मिनी कूलर को चला कर दिखाती हूँ इस मिनी कूलर के नीचे आपको एक स्मॉल ट्रे मिल जाएगी जिसमें आप वाटर डाल सकते हैं ताकि आप ठेंडी एर इंजॉय कर सकें तो इसमें मैंने थोड़ा पानी डाल दिया है और फिर मैं आपको चला कर दिखाती हूँ कर दो इसमें आपको चला कर दिखाती हूँ झाल झाल आपको मिनी कुलर में हवा को अरजिस्ट करने के लिए मिल जाता है आप हवा को अप डाउन कर सकते हैं तो आपने वीडियो में लाइव देखा कि ये मोटा रुमाल भी हवा से ओड रहा है तो चलिए मैं आपको एक और तरीके से शो करती हूँ कि ये कुलर कितनी तेज हवा देता है तो आप देख सकते हैं पेपर पहले कुलर के कितने क्लोस था और ओन करते ही कितना दूर हो गया है परस्नली मुझे ये प्रोड़क्ट दो रीजन की वज़े से अच्छा लगा है एक तो ये ट्रेवल फ्रेंडली प्रोड़क्ट है इसली हम कहीं भी ले जा सकते हैं दूसरा ये यूस्बी केवल से ओपरेट हो सकता है बार-बार बैटरी चेंज करने के प्रोब्लम को भी सॉल्फ करता है आपको ये प्रोड़क्ट कैसा लगा है प्लीज कॉमेंट में जरूर बताए अगर आपको प्रोड़क्ट रिव्यू वीडियो देखना अच्छा लगता है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और कॉमेंट करें थैंक यू फू वाचिंग